रक्षा बंदन, जन्मास टमी, गनपती, नवरात्री और सबकी फेवरिट दिवाली आभी कुछे दिनों में आने वाली है और इन तहवारों के उपर हम मिठाई और चॉकलेट लेके आते हैं पर वो ही मिठाई और चॉकलेट खाके हम बोर हो चुके हैं तो बिल्कुल भी चिंता ना करिए, जब तक हम हैं तो क्या गम है आज मैं आपके लिए बहुत ही यूनीक और एक्स्क्लूजिव डाइस एंड स्लाइस स्वीट का कोर्स लेके आई हूँ दोस्तों ये सारी मिठाई को देखके आप सोच रहे होगे ये बहुत ही डिफिकल्ट होगा पर आप बिली नहीं करोगे ये बहुत ही आसान तरीक इसे त्यार होती है और कोई भी छोटा बच्चा भी इसे बना सकता है ये केवल दस मिनिट में त्यार हो जाती है ये जितनी सुंदर देख रही है उतनी ही खाने में लाजवाब है अगर आपने इसे एक बार घर पे बनाया तो सारे घर वाले आपकी तारीफ करते हुए नहीं ठकेंगे ये इतनी टेस्टी बनते हैं और हाँ दोस्तों अगर हमने इसे घर पे बनाया है बहुत ही हाईजेनिकली हम इसे त्यार करेंगी और ये बहुत ही कम खर्ष में त्यार होती है जिसे हम हमारे बहुत सारे पैसे भी बचा पाते हैं ये कोर्स के अंदर मैंने सिखाया है सीट्रस चंग, कारमल डेन, बबल ब्लास्ट, हेजल स्लाइस, नटी बाइट्स, बैरी बैश, पाइनोपल, प्रीशिस मुमेंट और मेरी फेवरेट रेड वेलवेट चीज केक डाइस इस प्रकार के नौ रेसिपीज मैंने ये कोर्स के अंदर सिखाया है ये देखे दोस्तों, इस प्रकार से अगर आपने इसे पैक किया और किसी के घर पे लेके गए या तो अपने भाई को दिया तो कोई बिलीब नहीं करेगा कि आपने इसे घर पे बनाया है ये ऐसे ही लगेगा जैसे आपने बाहर से खरीज किसे लेकिया है मैंने यह कोर्स के अंदर सारे टिप्स और ट्रीस के साथ में आपको क्लास सिखाया है जिससे जैसे मैं बनाती हूँ बिल्कुल वैसे ही रेसिपी आपकी भी तयार होगी दोस्तों आप यह मिठाई घर पे बनाके आपने भाई को भी सर्फ कर सकते हैं या तो अगर आप राखी आप केवल 699 रुपए में सीख पाएंगे पर रुप चाहिए दोस्तों अभी ओफर चल रहा है 27 जुलाई 2022 तक ओफर होने की वज़े से यह कोर्स आप केवल 399 रुपीज में 399 रुपए में सीख पाएंगे और दोस्तों 27 तारीक के बाद जब भी आप यह क्लास को एन्रोल करेंगे तो यह कूर्स की फीज हो जाएगी 699 आप एन्रोल करना चाहते हैं तो मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसका लिंक दिया है वह लिंक को क्लिक करके आप क्लास को एन्रोल कर सकते हैं अगर आप गूगल पे कर रहे हैं तो आपको यही नंबर वाट्सअप नंब आपको जल्द से जल्द कूर्स पहुंचाने के लिए तो दोस्तों देर ना करिए जल्दी से नीचे लिंक को क्लिक करके क्लास को एन्रोल कीजिए